हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट जो लेक्चर था उसमें मैंने आपको अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर के बारे में बताया था, ठीक है। हमने ये पढ़ा था कि जो फ्रेश वाटर है वो कितना अवेलेबल है हमारे एनवायरनमेंट में, 0.5 टू 0.33%, ठीक है, इतना हमने देखा था। उसके बाद हमने ये देखा था कि 97% जो है वो कैसा है, सी वाटर प्रेजेंट है और ये कोई काम का नहीं है हमारे, क्योंकि इसके अंदर डिजॉल्व सॉल्ट्स होंगे तो हम इसको ड्रिंक नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे प्रोसेसेस होंगे, उसके थ्रू हमें सॉल्ट्स को रिमूव करना पड़ेगा, उसके बाद हमें वाटर मिलेगा, ठीक है ना। और अगर अपन बात करें, मैंने आपको बताया था कि 2.5% जो है वो क्या है हमारा, आइस है या फिर ग्लेशियर्स की फॉर्म में प्रेजेंट है। अब आइस और ग्लेशियर्स जो हैं अगर वो मेल्ट होंगे तो मेल्ट होने की वजह से क्या होगा, वो जो एरियाज होंगे वो इफेक्ट होंगे, जहाँ पर जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो भी रह रहे होंगे उनको वो इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उसका भी वाटर पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हमने एक और बात कही थी कि फेस चेंज जो होता है वाटर का, उसकी हमने टर्म्स देखी थी, सॉलिड से लिक्विड। अगर वाटर जो है वो सॉलिड है, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो सकता है और लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो सकता है। It is a reversible process. तो गैस जो है वो वापस से लिक्विड और लिक्विड वापस से किस में कन्वर्ट हो सकता है बच्चों, सॉलिड में कन्वर्ट हो सकता है। तो हमने इनके टर्म्स भी देखे थे। सॉलिड से लिक्विड बनने के प्रोसेस को हमने मेल्टिंग कहा था, लिक्विड से गैस के बनने को प्रोसेस को हमने क्या कहा था, इवेपोरेशन, ठीक है। गैस से लिक्विड बनने के प्रोसेस को क्या कहा था हमने, कंडेंसेशन, और लिक्विड से सॉलिड बनने को प्रोसेस को क्या कहा था हमने, फ्रीजिंग। आई बात समझ में? अब हमने ये भी चीज़ ऑब्जर्व करी थी कि सॉलिड से डायरेक्टली गैस और गैस से डायरेक्टली सॉलिड में भी कन्वर्जन हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्जन कर रहे हैं तो सब्लिमेशन और गैस टू सॉलिड डिपोजिशन, ठीक है। तो हमने इस तरीके से फेज चेंजेस पढ़े थे और ये आपको याद रखने हैं क्योंकि आपको ये कहीं ना कहीं काम आएंगे, ठीक है। आपको आगे भी जब नाइन्थ क्लास में आप जाएंगे, मैटर इन आवर सराउंडिंग्स वगैरह पढ़ेंगे चैप्टर, तो उसमें भी आपको ये बहुत हेल्पफुल होंगे। तो अच्छा है आप अभी से इसको लर्न कर लें ताकि आपको आगे तक कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। अब मैंने आपसे बात कही थी किसके बारे में, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर के बारे में बात कही और फेज चेंजेस के बारे में मैंने आपको बताया। मैंने आपको ये भी बताया था लास्ट लेक्चर में कि वाटर जो होता है वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, प्लांट्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और एनिमल्स के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। प्लांट्स की अगर अपन बात करें तो उनके जितने भी प्रोसेसेस होते हैं, जाइलम फ्लोएम वाले, ट्रांसपिरेशन है, ठीक है, अपलिफ्टिंग ऑफ द वाटर है, ठीक है, रूट्स जो होती हैं वो वाटर को होल्ड करके रखती हैं और पूरा, अ, जो प्लांट होता है उसमें सप्लाई करती हैं। जब हम वाटर को पोर करते हैं एक पॉट में, फ्लावर पॉट में, तो क्या होता है कि जो रूट्स होती हैं वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेंगी और फिर उसके बाद वो अपने इंटरनल सेल्स के थ्रू लीव्स तक ट्रांसफ़र करती हैं, वेन्स तक ट्रांसफ़र करती हैं। तो ये आपने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ होगा स्मॉल क्लासेस में कि किस तरीके से वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है प्लांट्स के लिए। अगर प्लांट्स को हम वाटर नहीं सप्लाई करेंगे तो हो सकता है कि उनकी डेथ हो जाए। और एनिमल्स के लिए भी सेम कंडीशन है, अगर एनिमल्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स को आप वाटर प्रोवाइड नहीं कराओगे, अगर वाटर प्रोवाइड नहीं कराया तो क्या होगा, उनकी डेथ हो जाएगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, जो सेल्स होंगे वो, अ, मर जाएँगे, ख़त्म हो जाएँगे, ठीक है, सारा मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, कभी आपसे पूछी जाए तो आपको कुछ पॉइंट्स अपने मन से भी बनाने आने चाहिए, ठीक है। आप वीडियो तो देख ही रहे हैं, लेकिन कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आप हमेशा के लिए हम अच्छे से याद रखें कि हमें क्या मेंशन करना है अगर आपसे पूछा जाता है तो। जैसे अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर में मैंने आपको बार ग्राफ्स के थ्रू समझाया, तो आपको वो ग्राफ्स याद रखने हैं कि कितना परसेंट सी वाटर है, कितना परसेंट जो है फ्रेश वाटर लेकिन फ्रोजन फॉर्म में है, कितना परसेंट जो है हमारा ऐसा वाटर है जो पोर्टेबल है, हम डायरेक्टली उसको ड्रिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो आपने ये देखा था कि बहुत लेस अमाउंट में वाटर प्रेजेंट है जो कि पोर्टेबल है। क्यों प्रेजेंट है? क्योंकि हम जो हैं हम ही उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, ठीक है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिए थे लास्ट लेक्चर में कि अगर हम कार को वॉश कर रहे हैं तो कार में हम इतना ज़्यादा पानी वेस्ट कर रहे हैं, इससे तो हम वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगा लें, जो रेन वाटर है वो रूफ टॉप से हमारे टैंक्स में डिपॉजिट हो जाएगा और उसके बाद जब हमें कभी भी यूज़ करना हो तो हम उसको हाउस होल्ड पर्पसेस में यूज़ कर लें। लेकिन हम ऐसा नहीं करते हैं, हमें रेन वाटर से कोई मतलब ही नहीं है, जो वाटर आ रहा है उसी को हम यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से जो कंजर्वेशन प्रोसेसेस होते हैं उसके बारे में भी हम आगे वाले आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे कि किस तरीके से वाटर को कंजर्व किया जाता है। क्योंकि आप देखेंगे कि डे टू डे लाइफ में वाटर हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, आप सबसे फर्स्ट उठते ही मॉर्निंग में क्या करेंगे, ब्रश करेंगे, तो ब्रश के लिए आपको क्या ज़रूरत है, वाटर की ज़रूरत है। अगर वाटर नहीं होगा तो आपकी डेली लाइफ प्रोसेसेस हिंडर्ड हो जाएँगी। आई बात समझ में? तो वाटर जो है वो हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी बात मैंने फर्स्ट लेक्चर में भी की थी। इस लेक्चर में मैं थोड़ा बहुत आपको प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताऊंगी कि वाटर कैसा होता है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे मॉलिक्यूलर कंपोजिशन ऑफ वाटर के बारे में कि वाटर की जो मॉलिक्यूलर कंपोजिशन होती है वो क्या होती है। तो इसमें आप लिखें मॉलिक्यूलर कंपोजिशन ऑफ वाटर, आप साथ ही साथ नोट करते जाएं क्योंकि ये थोड़ा सा थियोरेटिकल चैप्टर है, ठीक है। तो इसको आप अच्छा है कि पॉइंट्स की फॉर्म में लर्न कर लें, वो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं molecular composition of water. Molecular composition of water की अगर अपन बात करें तो जो वाटर की मॉलिक्यूलर कंपोजिशन होती है वो क्या होती है, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में भी समझाया था। देखो वाटर जो होता है बच्चों, वाटर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है एच टू ओ। अब ये एच टू ओ कैसे बना, ठीक है ना, ये मैं आपको समझाऊंगी। मैंने एसिड बेस में आपको हाइड्रोनियम आयन समझाया था, सेम वही कंसेप्ट है इसका भी, ठीक है। वहाँ पर एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन थी, यहाँ पर सिर्फ दो हाइड्रोजन है। अब ये एच टू ओ बना कैसे, ठीक है ना, क्या बेसिस है इसके बनने का, और क्या ये कंपाउंड है, मिक्सचर है, प्योर सब्सटेंस है, इम्प्योर है, कैसे पता लगाओगे आप, ठीक है ना। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें वाटर की, तो वाटर का मॉलिक्यूलर फार्मूला जो होता है वो होता है एच टू ओ। वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है बच्चों, Boiling point of water is 100 degree Celsius and freezing point of water is, आपको पता होगा, freezing point of water is 0 degree Celsius. इतना तो आपको पता होना भी चाहिए, नहीं याद है तो आप अच्छे से इसको लर्न कर लें, ठीक है। अब अगर अपन बात करें तो हम ये लिख सकते हैं water is made up of two parts of hydrogen and one part of oxygen. इसका मतलब मैं समझा देती हूँ आपको। टू पार्ट्स ऑफ हाइड्रोजन का मतलब होता है टू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन का प्रेजेंट होना, और वन पार्ट ऑफ ऑक्सीजन का मतलब होता है वन एटम ऑफ ऑक्सीजन का प्रेजेंट होना। आई बात समझ में? तो water is made up of two parts of hydrogen and one part of oxygen, ठीक है। अब आपने जनरल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि जो हाइड्रोजन है वो नॉन मेटल है और ऑक्सीजन भी क्या है, नॉन मेटल है। हाइड्रोजन भी गैशियस फॉर्म में है और ऑक्सीजन भी गैशियस फॉर्म में है। दूसरी चीज़ आपने ये पढ़ी होगी कि हाइड्रोजन जो होता है उसका एटॉमिक मास कितना होता है बच्चों, वन ए एम यू, और ऑक्सीजन जो होता है उसका एटॉमिक मास कितना होता है, सिक्सटीन ए एम यू, ठीक है। तो हम एटॉमिक मास के थ्रू मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली। तो हम यहाँ पर कैलकुलेट करके देखेंगे molecular mass of water is 18 A M U. अब आपको लग रहा होगा मैम आपने ये 18 कहाँ से लिख दिया, 18 कहाँ से आया, तो हम खुद सॉल्व करके देखेंगे इस चीज़ को कैसे आया 18। देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, एच टू ओ। अब इसका मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए हमें सबसे पहले एटॉमिक मास पता होने चाहिए, तो यहाँ पर हम सबसे पहले इनके एटॉमिक मास मेंशन कर लेते हैं, ठीक है। तो एटॉमिक मास हाइड्रोजन का कितना होता है, वन ए एम यू, ऑक्सीजन का कितना होता है, sixteen A M U. Now we will take the molecular mass. So hydrogen के कितना एटम है, टू, तो two into atomic mass one, one plus oxygen के कितने एटम है, वन, तो वन इंटू कितने हैं एटॉमिक मास सिक्सटीन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू प्लस सिक्सटीन, तो कितना हो गया यहाँ पर 18 AMU। तो आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि जो वाटर का मॉलिक्यूलर मास होता है वो कितना होता है, 18 AMU। तो कहीं भी चले जाओ दुनिया में, कहीं का भी पानी ले लो आप, ठीक है, यूएस चले जाओ, जर्मनी चले जाओ, कहीं पर भी चले जाओ, आपके स्कूल का पानी ले लो, वाटर का जो मॉलिक्यूलर मास रहेगा वो हमेशा फिक्स्ड है और क्या रहेगा, 18 AMU। आई बात समझ में? और वाटर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी हमेशा फिक्स रहेगा। अब ये फिक्स क्यों रहता है, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट में। आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलते हैं पॉइंट नंबर थर्ड पे। तो जो थर्ड पॉइंट है वो है इसके रेशियो वाला पॉइंट, कि इन दोनों का रेशियो क्या रहेगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वाटर के मॉलिक्यूल के अंदर। तो third point, ratio of hydrogen and oxygen in H2O molecule is, तो हम खुद आप रेशियो निकाल के देखें, देखो हाइड्रोजन है बच्चों यहाँ पे और यहाँ पर लिखते हैं ऑक्सीजन। अब हाइड्रोजन के कितने एटम है, 2 इंटू इसका एटॉमिक मास 1, रेशियो ऑक्सीजन के कितने एटम है 1 इंटू इसका एटॉमिक मास 16। अब क्या करेंगे हम, आपको इस तरीके से सॉल्व करना नहीं आ रहा है तो आप इस तरीके से लिख के देख लें, 2 into one upon one into sixteen, one one का तो कोई मतलब होता ही नहीं है, 2 की टेबल से 16 इजीली कट हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर वन अपॉन एट। इसका मतलब हमें इससे ये कंक्लूजन मिला कि always water is present in the ratio of one ratio eight. आई बात समझ में? ठीक है, बड़े हो जाएंगे आप जब नाइन्थ क्लास में पढ़ेंगे तो इसके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे कि क्यों होता है ऐसा। Water is a compound and it is confined in a fixed ratio by mass. ठीक है, इसका जो डेफिनेट रेशियो होता है वो होता है वन इज टू एट। ऐसा क्यों होता है? Due to the law of constant, law of constant proportion, law of constant proportion की वजह से। ठीक है, इसको बस आप टर्म को याद रख लें कि ऐसा हमने टर्म पढ़ा है law of constant proportion. Law of constant proportion का मतलब मैं बता देती हूँ आपको। When two elements combine is a fixed ratio by mass forming a compound are known is known as law of constant proportion. अगर कोई भी दो एलिमेंट्स मॉलिक्यूल बना रहे हैं, कंपाउंड बना रहे हैं और उनका जो रेशियो है वो फिक्स्ड है, ठीक है, हमेशा फिक्स रहेगा, कहीं भी चले जाओ, वाटर का जो मॉलिक्यूल का जो रेशियो रहेगा वो कितना रहेगा, वन इज टू एट, ये रेशियो हमेशा फिक्स रहेगा। तो इसका मतलब ये क्या फॉलो कर रहा है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रपोर्शन। आई बात समझ में आपको? नेक्स्ट एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी वाटर के बारे में, बॉन्डिंग। ठीक है बच्चों, ये थोड़ा, अ, आपको नाइन्थ या टेंथ क्लास में सीखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप सीखना चाहें तो अभी भी सीख सकते हैं। अगर आपको फोर्थ नंबर का पॉइंट समझ में नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप सीखना चाहें तो देखें किस तरीके से ये बॉन्डिंग करता है। तो देखो, अगर अपन बात करें एच टू ओ मॉलिक्यूल के बारे में, तो एच टू ओ मॉलिक्यूल बना कैसे? देखो, आपने जनरल केमिस्ट्री बहुत अच्छे से पढ़ी हुई है, तो आपको ये पता है कि ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में बच्चों कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, और हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अब होगा क्या, जैसे ये ऑक्सीजन हमने ले ली, ठीक है, ऑक्सीजन जो है इसका हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे हैं के एल, तो टू और सिक्स आएगा, और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के और वन आएगा। तो आउटर मोस्ट शेल में कितने electron? Six, and outer most shell में कितने इलेक्ट्रॉन? वन। अब होगा क्या, यहाँ पर हम सिक्स इलेक्ट्रॉन चलो फिट कर देते हैं पहले तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। आई बात समझ में? अब क्या करेगा, मैंने आपको उस दिन समझाया था कि एक सिंगल बॉन्ड बनाने के लिए, एक सिंगल बॉन्ड फॉर्म करने के लिए हमें टू इलेक्ट्रॉन पेयर्स की ज़रूरत होती है, टू इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत होती है, सॉरी। तो two electron means one pair, ठीक है। तो मान लीजिए आप एक इलेक्ट्रॉन दूसरे का लो और एक इलेक्ट्रॉन दूसरे एलिमेंट का लो, दोनों इलेक्ट्रॉन को अगर अपन कंबाइन कर देंगे तो क्या बन जाएगा, एक सिंगल बॉन्ड, ठीक है। अब यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन थे, वन, तो वन इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हाइड्रोजन डोनेट कर देगा और यहाँ पर भी हाइड्रोजन डोनेट कर देगा। तो ये इस तरीके से, ये इस तरीके से, ठीक है। अब होगा क्या, आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, तो इसका मतलब एक बॉन्ड बन जाएगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बॉन्ड बन जाएगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स बचे ये इसी तरीके से यहाँ पर रहेंगे, ठीक है, इनकी प्लेस यही रहेगी, ठीक है। अब जो इलेक्ट्रॉन्स आपके बॉन्डिंग में काम आए उन इलेक्ट्रॉन्स को तो क्या बोल देंगे हम, बॉन्ड पेयर, और जो इलेक्ट्रॉन्स आपके बॉन्डिंग में काम नहीं आए उन इलेक्ट्रॉन्स को आप क्या बोल देंगे, लोन पेयर। और फाइनली अगर आप देखेंगे इससे कि वाटर का स्ट्रक्चर क्या बना, तो वाटर का स्ट्रक्चर बच्चों कैसा हो गया, ओ एच एच, और due to presence of lone pair ये थोड़ा सा टिल्टेड होता है, तो इस तरीके से आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं, ओ एच एंड एच। ये वी शेप होता है, इसको हम वी शेप बोलते हैं, वी शेप, ठीक है। इस तरीके से दिखाई दे रहा है आपको वी शेप, ठीक है। तो इस तरीके से आप एच टू एस को बोलते हैं। तो वाटर का मॉलिक्यूल किस तरीके से बना, आपने इतनी इजीली इसको समझा। मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ किस तरीके से बना। ऑक्सीजन जो है इसके आउटर मोस्ट शेल में छः इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। ऑक्सीजन से शेयर करेगा एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन, दो इलेक्ट्रॉन से मिलकर बनने वाला क्या है, सिंगल बॉन्ड। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन कंबाइन हुए, सिंगल बॉन्ड बन गए दोनों, बाकी बचे क्या, लोन पेयर।
जो इलेक्ट्रॉन्स बॉन्ड बनाने में काम आए उनको बोल देंगे बॉन्ड पेयर, जो इलेक्ट्रॉन्स लोन पेयर बनाने में काम आए उनको क्या बोल देंगे, लोन पेयर। इससे मिलकर बनने वाला स्ट्रक्चर क्या है, एच टू ओ। तो आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हुआ है। तो आप कभी भी, अ, अगर आप, अ, वीडियो देखेंगे तो वीडियो में आपको इजीली समझ में आ जाएगा और आप एक बार खुद ड्रॉ करके देखेंगे कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग कर रहे हैं और जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एज इट इज रखे हुए हैं। आई बात समझ में? ठीक है। अब नेक्स्ट हम एक बार इसकी हमने क्या देखा, कंपोजिशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल हमने पढ़ा। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कुछ प्रॉपर्टीज वाटर की जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर, अब आपसे अगर प्रॉपर्टीज़ पूछ ले वाटर से तो आप क्या जवाब देंगे कि वाटर क्या है। तो सबसे पहले आप लिखें प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर। अब प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर में सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या आती है, इट इज न्यूट्रल कंपाउंड। ठीक है, न्यूट्रल होता है ये नेचर में। हैविंग पीएच मैंने समझा दिया था बेसिड बेस में, मैं दोबारा नहीं समझाऊंगी। ठीक है, पोटेंस ऑफ हाइड्रोजन कितनी होगी इसकी, 7। It is a neutral compound having pH is equal to 7। आई बात समझ में? केमिकल फॉर्मूला क्या होगा इसका, लर्न हो जाएगा आपको अच्छे से ये। केमिकल फॉर्मूला 18 AMU, ठीक है, सॉरी H2O, molecular mass 18 AMU। फोर्थ नंबर पे आती है इसकी एटॉमिसिटी। एटॉमिसिटी का मतलब क्या होता है बच्चों, जनरल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने, number of atoms present in the particular molecule. तो इसकी एटॉमिसिटी क्या हो जाएगी, 3। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन कितने हैं, 2, और ऑक्सीजन कितना है, 1। नेक्स्ट फिफ्थ नंबर, अगर अपन बात करें प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर के बारे में तो हम ये कह सकते हैं कि इसके अंदर 2 बॉन्ड पेयर और 2 लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं। तो आप ये लिख सकते हैं कंसिस्ट ऑफ, नहीं याद होता कोई बात नहीं, इस पर मैं स्टार लगा देती हूँ, consist of 2 bond pair and 2 lone pairs. ठीक है, तो इस तरीके से हमने पढ़ी क्या, प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर। तो आपने इस लेक्चर में क्या पढ़ा, सबसे पहले आपने पढ़ा क्या, वाटर की कंपोजिशन क्या होती है। वाटर की कंपोजिशन होती है एच टू ओ मॉलिक्यूल, और एच टू ओ मॉलिक्यूल किस तरीके से बनता है, इसका मॉलिक्यूलर मास 18 ए एम यू होता है। 2 parts of hydrogen and 1 part of oxygen combined to form a water molecule. Next आपने पढ़ी क्या, प्रॉपर्टीज। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे, अ, इसी, अ, को कंटिन्यू करेंगे आगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर ही एंड करती हूँ। Thank you.